दोस्तो सब्सक्राइब करो सेवन स्टार टेक को और साथ में इस घंटी बेल एकन को भी दबा दो ताकि आपको ऐसे ही वीडियोज मिलती रहें बहुत बहुत स्वागत है दोस्तो आप सभी का सेवन स्टार टेक यूटूब चैनल पर दोस्तो मेरा नाम है शिश पांडे और आज मैं दोस्तो आपको बताऊंगा मेरसे बहुत सारी लोग कमेंट में पूछ रहे थे कि दोस्तो उनका एडमिट कार्ड आ गया है या नई कमपार्टमेंट पेपर का तो जी हाँ दोस्तो आपका एडमिट कार्ड आ गया है और उसको कैसे डाउनलोड करना है वो एडमिट कार्ड आपको कैसे मिलेगा ये सब मैं आज आपको बताने वाला हूँ और करके और जिस तरीके से दोस्तो आप लोग चैनल को support कर रहे हैं वो बहुत ही बढ़िया है ऐसे ही अपना support करते रहा दोस्तो और खुद भी subscribe करो और अपने दोस्तों से भी subscribe कराओ दोस्तों हमारे 18,300 से उपर सब्सक्राइबर हो चुके हैं और दोस्तो मैंने पहला अपना व्लॉग भी डाल दिया है मैंने फहली बार कोशिश की है व्लॉग बनाने के लिए तो आप लोगों को आशा करता हूँ साथ पसंद आए तो प्लीस इसको देखना जरूर एक बार और कमेंट में बताना कि आप लोगों को कैसा लगा या फिर क् में खामी थी तो वो भी आप मेरे को बताना जरूर तो आए चलिए दोस्टो मैं आपको दिखाता कि आपको आपका admit card कैसे मिलेगा तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यह CBSC के official website है और जब मैं यहाँ नीचे करता हूँ तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यहाँ पर आप देख सकते हैं दोस्तो admit card center material for compartment july 2018 school logging तो यह तो दोस्तो school के लिए है और यहाँ पर आप देख सकते हैं admit card for compartment exam july 2018 private candidate यानि अगर आप private candidate हैं तो आप अपना admit card जो है यहाँ से download कर सकते हैं मैंने दोस्तों यह सारे link आपको नीचे description में दिये हैं तो अगर आपको दोस्तों कोई दिक्कत होती है तो तो दोस्तों यह सारे link मैं कुछ इस तरीके से देता हूं तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने लिखा यहाँ पर click करें और check करें तो यह देखें यहाँ पर अगर आप click करेंगे तो मैंने जो link लिंक दिया है वो आपको मिल जाएगा इससे दोस्तों मैं एक ही पेज पर बहुत सारे लिंक दे पाता हूं जिससे मेरा description काफी clear दिखता है तो इसलिए आप वहां description में दोस्तों ये ये लिंक मैंने आपको नीचे description में दिया होगा तो यहां पर आप देख सकते हैं अगर आप private candidate हैं तो यहां पर admit card पे आप click करेंगे उसके बाद दोस्तों अगर आप दिल्ली में रहते हैं तो आप दिल्ली reason करेंगे अगर दोस्तों आप दिल्ली से बाहर के हैं तो आप other reason करे फिर यहां पर दोस्तो अगर आपको application number याद है तो application number आप डाल सकते हैं या फिर दोस्तो आपका जो मतलब previous roll number था जिसमें दोस्तो आपकी compartment आई है वो roll number आप यहां पर डाल सकते हैं साथ ही में आपको year देना होगा उसके बाद अगर आप चाहें तो अपने name से भी कर सकते हैं name, mother name और father name आपको डालना होगा और आपका जो दोस्तो होगा admit card वो यहां पर आ जाएगा फिर उसको आप print कर लीजे और आपका admit card आपको मिल जाएगा अब बात करते हैं दोस्तो यहां पर यह जो है बाकी students के लिए जो भी दोस्तो अगर आप regular student हैं आप school में पढ़ते हैं आपने school से ही अपना भरा था जो compartment का paper है तो उसके लिए आपको अब अपने school जाना होगा वहीं पर आप जाएंगे और आपको आपका जो admit card है वो school वाले ही देंगे दोस्तो क्योंकि आपने अपनी fees और अपना form school के थुरू भरवाया था तो यहां पर school अपना login password डाल के आप मेरे को नीचे comment करके पूछ सकते हैं दोस्तो मैं आपकी पूरी help करूंगा साथी में इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करिया दोस्तो सब के पास पहुंचाईए और दोस्तो मेरा vlog भी आप जरूर देखना और बताना मेरे को कि आपको कैसा लगा और एक like सब्सक्राइब कर लिजे ऐसा ही दोस्तो लेटेस टेक्नॉलजी से रेलेटिड वीडियो के लिए तो थैंक यू दोस्तो ये वीडियो देखने के लिए